मित्रों, सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे यूपी आईटीआई एडमिशन 2021 के संदर्भ में। इसको फॉर्म को कैसे भरेंगे, इसकी योग्यता दसवीं और बारहवीं होती है। इसमें कई सारे ट्रेड्स होते हैं, उन सभी में आपको एडमिशन मिल जाता है। और इसकी लास्ट डेट है फॉर्म भरने की 28 अगस्त। तो आइए पूरे एक एक चीज़ को डिस्कस करते हैं और सबसे पहले prospectus को देखते हैं और कितनी सीटें हैं इन सभी के बारे में एक एक चीज़ को डिस्कस करके लास्ट में फॉर्म की वेबसाइट और कहां से आप prospectus को Download कर पाएंगे इसके बारे में हम एक चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे। देखिए, ये इसका prospectus है और इसमें सारी की सारी डिटेल दी गई है। इसमें करीब सत्तावन पेज हैं, आप एक एक करके इसको सही से पढ़ सकते हैं। संबंधित विवरण पुस्तिका निःशुल्क है, इसके बारे में भी इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया है। राजकीय निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सत्र 2021-22 हेतु प्रवेश से संबंधित विवरण है इस पूरी पुस्तिका में। इसमें आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश शासन, व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विभाग, फिर उसके नीचे दो तरीके की चीज़ें हैं। यहाँ आप समझ सकते हैं कि प्रशिक्षण एवं सेवा निदेशालय एक तरफ, फिर एक तरफ की बात की जाएगी उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन निदेशालय उत्तर प्रदेश। आप इसी के टर्म्स में आ जाइए। यहाँ पर इसको जो है तीन भागों में बांट दिया गया है, एक राजकीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश और एक प्रादेशिक स्टाफ प्रशिक्षण शोध केंद्र उत्तर प्रदेश। अब इसमें जो तीसरा है उसमें आपको सीटें आवंटित होती हैं, वही सारे राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान हैं और इनमें संयुक्त निदेशक प्रशिक्षण संस्थान मंडल के हिसाब से हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठारह मंडल हैं पूरे यूपी भर में। यूपी में आपको अट्ठारह मंडल मिलते हैं, इनको आप आसानी से चीज़ों को समझ सकते हैं। तो यहाँ आपको अट्ठारह मंडल यहाँ पर मिलेंगे, तो आप एक एक करके देखिए, हम यहाँ पर एक्सप्लेन करते हैं और आसानी से आप चीज़ों को समझ पाएंगे। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले लखनऊ मंडल दिया गया है यहाँ पर, और इसके बारे में सीट और बाकी चीज़ों के बारे में विवरण दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रशिक्षण हेतु सीटें N C N C V T और एन सी वी टी और कुल प्रशिक्षण सीटें और निजी औद्योगिक क्षेत्र में। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि निजी और सरकारी दोनों में कितनी कितनी, ये यहाँ पर इस कॉलम में आपको निजी मिलेंगी, सरकारी मिलेंगी और इधर निजी प्रशिक्षण केंद्रों में सीटें टोटल मिलती चली जाएंगी हर एक मंडल में। तो तेरह हज़ार तीन सौ बारह लखनऊ मंडल में है, चौदह हज़ार दो सौ बहत्तर इसकी प्राइवेट सीटें हैं। इसी तरह अयोध्या में तेईस हज़ार हैं एक सौ और यहाँ सात हज़ार सात सौ छप्पन हैं। इसी तरीके से आप नीचे की तरफ स्क्रॉल हम अगर कर रहे हैं तो आप एक एक करके देखते रह सकते हैं। वाराणसी में प्राइवेट सेक्टर में अट्ठावन हज़ार छः सौ सोलह हैं, लेकिन गवर्नमेंट में कम हैं। इसी तरीके से आप आसानी से देख लिए होंगे।
संदेश दिया गया, इसमें सारी चीज़ें क्लियर कर दी गई हैं। इसमें राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों, निजी औद्योगिक यानी दोनों में, सरकारी और गवर्नमेंट में, व्यवसायों में प्रवेश के लिए राजकीय व्यावसायिक प्रशिक्षण में जो है कार्रवाई के लिए अपने पोर्टल प्रवेश प्रक्रिया का पोर्टल संचालित आरंभ प्रारंभ की जा रही है। इसके लिए प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष भी विवरण पुस्तिका का प्रकाशन किया जा रहा है, जो पोर्टल पर ऑनलाइन उपलब्ध रहेगी और प्रवेश हेतु इच्छुक युवक युवतियों से मार्गदर्शन के लिए कार्य करेगी। जो मैं पढ़ रहा हूँ उसी की बातें की जा रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ इकतीस सीटें हैं, टोटल सीटें हैं यानी सरकारी। और इसी तरीके से निजी क्षेत्र में तीन लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ सोलह सीटें प्रवेश के लिए उपलब्ध हैं। तो यानी अगर मोटे तौर पर बात कर लीजिए तो यहाँ करीब करीब पाँच लाख सीटें यहाँ पर आपके लिए अवेलेबल हैं। इसके माध्यम से युवक युवतियाँ प्रशिक्षण के लिए उज्जवल भविष्य अपना बना सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी यहाँ पर विवरण दिया गया है। किस प्रकार आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं उसका यहाँ पर एक थोड़ा सा जिक्र किया गया है। सबसे पहले आपको इस पर्टिकुलर वेबसाइट पर जाना है, फिर वहाँ से आप दिए गए लिंक पर निजी और निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में सत्र के हिसाब से प्रवेश के लिए आवेदन क्लिक करेंगे। फिर आवेदन ऑनलाइन आवेदन करें ऐसा आपको दिखेगा वहाँ पर। फिर उसके बाद आप क्लिक करके आगे पंजीकरण पृष्ठ खुलेगा, वहाँ मोबाइल नंबर और ओटीपी के माध्यम से आप सत्यापित कर सकते हैं। फिर पंजीकरण पृष्ठ में उचित मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भरिए, फिर उसके बाद ओटीपी को सत्यापन करिए। पूरी प्रक्रिया अपनाइए कि आपने जो मोबाइल नंबर दिया था वो सही है कि नहीं, उसे चेक करना होगा। फिर राजकीय और निजी अथवा दोनों औद्योगिक के लिए प्रशिक्षण, यानी अगर आपको निजी में चाहिए तो आप निजी का टिक करिए, अगर आपको सरकारी चाहिए तो सरकारी, या दोनों चाहिए तो दोनों के लिए ऑप्शन मिलता है वहाँ पर, उसे आपको टिक करना होगा। प्रपत्र खुलने के पश्चात अभ्यर्थी व्यक्तिगत विवरण भरेगा, अपना पता, फोटो, योग्यता, हस्ताक्षर सबको भरना होगा। फिर चॉइस फिलिंग करना होगा कि आपको किस किस ट्रेड में आपको एडमिशन चाहिए। फिर उसके बाद समूह का आरक्षण I T I T I I T I का चयन करना होगा, किसमें किसमें चाहिए उसका एक प्रेफरेंस ऑर्डर देना होगा। चॉइस दर्ज करने के पश्चात अभ्यर्थी को दर्ज जानकारी का पुनरावलोकन करने के बाद उसे शुल्क भुगतान के लिए जाना होगा। तो ये एक मिनिमम ढाई सौ रुपये और डेढ़ सौ रुपये के साथ यहाँ पर पेमेंट आप करिए। पेमेंट करने के बाद उस जो फॉर्म फिल हो जाता है उसका प्रिंट आउट आपको फाइनली निकाल लेना होता है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि पूरा का पूरा यहाँ पर भी विवरण दिया गया है। कुल संस्थानों की हम बात कर लें तो उतनी सीट की अभी हमने बात कर ली थी। अब यहाँ कुल कितने संस्थान कहाँ पर हैं तो देखिए राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान तीन सौ हैं। यहाँ पर आपने देख लिया। और उसके बाद महिलाओं के लिए अलग से दिया गया है तो वो बारह है। और प्रदेश में सारे राजकीय प्रशिक्षण संस्थानों में महिलाएँ शाखाएँ कितनी हैं यहाँ पर, और उनके लिए अल्पसंख्यकों के लिए कितनी हैं, फिर अनुसूचित जात जनजातियों के लिए कितने हैं, फिर कुल इसी तरीके से आप यहाँ पर देख पाएंगे। टोटल आप देखेंगे तो प्रशिक्षण हेतु प्रवेश हेतु उपलब्ध कुल सीटें अभी हमने आपको बताई थी, तो सरकारी में एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ इकतीस सीटें यहाँ पर विवरण दिया गया है। जब आप फॉर्म भरना शुरू करेंगे तो सबसे पहला फॉर्म आपको एक सामने कुछ इस तरीके का ओपन होके आएगा। उसमें अप्लीकेंट नेम, आवेदक का नाम, father's name, date of birth, देखिए इस तरीके से आपको भरना होगा। आप आसानी से इसे भर पाएंगे। आप देखिए ये भरा हुआ प्रोफार्मा आपके सामने है। फिर ओटीपी आपको मिल जाएगी। यहाँ पर मोबाइल नंबर आप जब भरते हैं तो ओटीपी भेजें, इस पर आप टिक करेंगे। फिर टिक करने के बाद आप नीचे आइए तो आपको ओटीपी मिलेगा, तो वेरीफाई करने के लिए प्रोसीड करिए। यहाँ पर आप ओटीपी नीचे की तरफ आप भर देंगे, यहाँ पर ओटीपी भर देंगे, फिर यहाँ से प्रोसीड कर देंगे। जैसे ही प्रोसीड करें तो आपको एक चयन करने का अवसर प्रदान करेगा कि आप जो ये फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वो किसके लिए कर रहे हैं। सिर्फ आपको गवर्नमेंट ही चाहिए तो यहाँ टिक करिए, अगर सिर्फ निजी चाहिए तो सिर्फ यहाँ, या आप चाहते हैं कि सरकारी प्राइवेट में से कोई मिल जाए तो आपको नीचे वाले पर टिक करके सबमिट कर देना होगा। अब ये तीन स्टेप में आपको ये फॉर्म मिलेगा और इन तीनों स्टेप में आप देख पाएंगे एक एक चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई। आपके नाम, आपका नाम है, फिर यहाँ पर फादर्स नेम है, मदर्स नेम है अभ्यर्थी का, हिंदी में हिंदी में आप नाम भरेंगे पूरा। फिर यहाँ पति या पत्नी या जेंडर, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर कैटेगरी यहाँ से चुनेंगे, फिर ई डब्ल्यू एस है कि नहीं, इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ सकते हैं यहाँ से। फिर सब कैटेगरी है तो चयन करिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर माइनॉरिटी है, फिर Aadhaar number, mobile number, email ID. आप देखिए यहाँ एक एक चीज़ मेंशन की गई है, आपको एड्रेस भरना है। फिर एक एक चीज़ आप भरने के बाद करस्पॉन्डेंस फ़ोन नंबर, फिर save and go to next step. तो यहाँ नेक्स्ट स्टेप में तो आप स्टेप सेकंड में चले जाएंगे आप। तो यहाँ पर आप देखिए कि कौन कौन सी कक्षा आपने उत्तीर्ण की है उसके बारे में विवरण यहाँ पर आपको मिलेगा। और यहाँ एप्लीकेशन फ़ीस जैसे जनरल हैं तो आपको ढाई सौ रुपये, अगर एस सी एस टी में से हैं तो आपको डेढ़ सौ रुपये देना होगा। आपके पास यहाँ पर जो भी योग्यता रखते हैं उसे आपको टिक करना, जैसे दसवीं और बारहवीं है तो आपके पास ये टिक कर दीजिए। फिर उसके बाद नीचे उसी का विवरण आपको यहाँ पर जूनियर या जैसे हाई स्कूल और इंटर का आपका विवरण यहाँ पर देना होगा, आप उसे भरेंगे। फिर वरीयता के क्रम में है आपको कि सबसे पहले आपको क्या चाहिए, तो आपको चाहिए यहाँ पर वरीयता क्रम में आपके पास अगर कोई है खिलाड़ी स्तर के हैं या इनमें से कोई आपके पास आरक्षण है तो उसे आप ले सकते हैं। फिर फोटो अपलोड करिए और फिर अपने सिग्नेचर अपलोड करके save and go to next पर चले जाइए।
फिर आपको आखिरी में यहाँ पर एप्लीकेशन आईडी मिल जाती है और आवेदक के चयन ग्रुप ए बी किसका चयन कर रहे हैं वो चयन आपको यहाँ पर करना होगा। आप यहाँ से चयन कर सकते हैं ग्रुप ए में है कि ग्रुप बी में है, उसके हिसाब से कौन सा लेना चाहते हैं। स्थानीय आरक्षण के रूप में कि गृह विकास खंड आपको चाहिए या जो है जो भी, आप उसी हिसाब से यहाँ पर ग्रुप ए में आप यहाँ पर चयनित करेंगे कि आपको कौन-कौन से इंस्टीट्यूट में प्रायोरिटी के रूप में चाहिए, डिस्ट्रिक्ट और फिर उसके इंस्टीट्यूट आपको यहाँ पर चयन करना होगा। आप इन्हें रिफ्लेक्ट भी कर सकते हैं, हटा भी सकते हैं, दोनों तरीके से चीज़ों को कर सकते हैं। चयनित व्यावसायिक सूची, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल, यहाँ से आपको सूची चयन चयन करनी होगी। फिर आप नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद देखिए ये फॉर्म पूरा का पूरा यहाँ पर भर जाएगा। आप आसानी से इस फॉर्म को देख करके अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पर आप टिक करने के बाद आप यहाँ पर टिक करेंगे और सहमति का यहाँ पर ऑप्शन देख के प्रोसीड टू पेमेंट कर जाएंगे। जैसे ही पेमेंट करेंगे तो यहाँ पर आपसे एक बार फिर से पूछेगा, फिर उसे आप करने के बाद आप देख पाएंगे। पेमेंट करने के बाद आप आसानी से चीज़ों को कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर शुल्क के बारे में दिया गया है और आयु के बारे में भी यहाँ पर प्रोवाइड कराया गया है। तो यहाँ पर शुल्क आप देख सकते हैं कि डेढ़ सौ रुपये अनुसूचित जात जनजात के लिए और ढाई सौ रुपये आपको सामान्य और पिछड़ा वर्ग के लिए। आयु सीमा की बात की जा रही है तो एक अगस्त 2021 को आपको मिनिमम चौदह साल हो ही जाना चाहिए, इससे कम नहीं। और इस अभ्यर्थी का जन्म दिनांक इकतीस सात दो हज़ार सात के बाद ना हुआ हो। और इस प्रकार अभ्यर्थी का जन्म भी बता दिया गया कि चौदह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और इस प्रकार अभ्यर्थी का जन्म दिनांक इकतीस सात दो हज़ार सात के बाद ना हुआ हो, यानी इससे छोटा यहाँ पर अप्लीकेबल नहीं है। तो यहाँ न्यूनतम आयु है, अधिकतम आयु की कोई अभ्यर्थी के अधिकतम आयु की सीमा पर कोई प्रतिबंध नहीं है, कितना बड़ा भी हो सकता है वो कर सकता है। तो ये चीज़ आपने देख ली होगी यहाँ पर। अब चलते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। देखिए ये इनका जो है पेज ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी में हमने अभी आपको जो दिखाया था उसमें आप आसानी से इस फॉर्म को पूरा का पूरा भर सकते हैं। सेंड ओटीपी पे आप आएंगे और चीज़ों को कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको जैसे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है तो यहाँ से आप आसानी से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, फिर ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ कैटेगरी चयन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर कैटेगरी आपको मिलेगी तो यहाँ आसानी से कैटेगरी को आप देख पाएंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको अब भरना होगा। तो इस तरीके से आप एक एक करके चीज़ों को आसानी से कर पाएंगे। अब जैसे हमने कहा था कि यहाँ पर आप ट्रेड्स देख सकते हैं तो प्लास्टिक प्रोसेसिंग ऑपरेटर है, फिटर है, ये सीट्स यहाँ पर टोटल दी गई, कोड दिया गया है और कितने साल का है यहाँ पर एलिजिबिलिटी बगल में दी गई है, मैकेनिस्ट है और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रीशियन है, इंस्ट्रूमेंटल मैकेनिक्स है, मैकेनिक्स मैकेनिक फ्रिज है, यहाँ पर टूल डायमेकर है, tool die maker die and mould है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे यहाँ ड्राफ्ट्समैन मैकेनिक्स है, ड्राफ्ट्समैन सिविल, तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रोप्लेटर है, पावर डिस्ट है, यहाँ पर सारे के सारे यहाँ कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग है, सीओपी, तो ये सारी की चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई हैं। सबकी एलिजिबिलिटी सामने और कितने साल का है और कितना कोड है वो सभी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है राज्य व्यावसायिक एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश। यहाँ आप आसानी से देखिए सूचना दिया गया है कि चार आठ दो हज़ार इक्कीस से लेकर अट्ठाईस आठ दो हज़ार इक्कीस तक ये ऑनलाइन सेवा उपलब्ध रहेगी और इसमें पूरा का पूरा ऑनलाइन पोर्टल है, तो आप आसानी से फॉर्म भर पाएंगे। या पूरा का पूरा विवरण पुस्तिका और सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, आप एक एक करके डाउनलोड कर सकते हैं। सभी के लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से भी आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। बाकी ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आपको किसी भी प्रकार की समस्या फॉर्म भरने में ना होने पाए। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक फॉर्म को भरिए। अगर कहीं किसी प्रकार की समस्या होती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।